हाई दोस्तो तो यह हूँ मैं और मैं अभी पहुंच चुका हूँ कलका दो दिन की जन्नी के बाद मैं अभी पहुंच चुका हूँ कलका तो यह अपने ट्रेन आ चुका है तो यहीं से सुरू हो रहा है मेरा सपर करीब तीन गंटे के बाद हम आभी पहुंच चुके हैं एक छोटा शर स्टेशन में यहाँ पर करीब 20 विंट का ब्रेक और वेटफरस्ट करने के बाद हम निकल जाते हैं आगे लिखने जा रहा हूँ एक नए कहाने कानों में घूंजे तेरी बाद तो यह ट्रेन करीब सौ टरनल और आट सो मरीच को कवर करता है करीब 6 गंटे का सफर करने के बाद मैं अभी पहुँच चुका हूँ सिम्ला सिम्ला में पहुंचने के बाद मैं शेट जाता हूँ एक रूम चेक इन करता हूँ और सो जाता हूँ और जब मेरे साम को आखे खुलता है सिम्ला के नजारे तो अलगे दिखते हैं तो यह सफर में मैं अकेला नहीं है मेरे साथ दो दोस्त और भी हैं तो मैं अब यह दोनों को लेने जा रहा हूँ यह देखिये कौन आगया सिम्ला में देखिये इधर देखिये और कौन यह देखो यह है आलोग भाई और यह है रोसन भाई तो अब हम ओल्ड बस्टन आ चुके हैं यहां से बस पकड़के हम जा रहे हैं अड़ान स्टेडीज तो अब हम पहुंच चुके हैं अड़ान स्टेडीज यहां से कुछ 15 मिंट का वाक है यह है इंडियान इंस्ट्टूट आफ एडवान स्टेडीज इसको भाईसरी का लॉज भी कहा जाते हैं मैरे यह सबसे साथ सिम्बला का सबसे कुफुरत बिल्लिंग यह है इंडिया इंडिपेंडेंस मुव्मेंट के बहुत सारे हिस्ट्री डीसिजन बीसी बिल्लिंग से ले गया था इंडिया से पाकिस्तान और पूर्वी पाकिस्तान को अलग करने का डीसिजन बीसी बिल्लिंग से ले गया तो यहां से निकलने के बाद हम जाते हैं स्टेट मुजियम जहां पर हिमाचल की पुरानी स्टेजू, ड्रेस, और्नमेंट और पुरानी केमेरा भी रखा गया था तो अब हम आच चुके हैं सिम्ला का मोस्ट फेमस प्लेस मान रोम यह है सिम्ला का क्राइश्च चर्च यहां पर बहुत सारे फोटो खीजने के बाद हम कुछ टाइम हम एक जगा सांती से बेट जाते हैं और एसे बेटे-बेटे पता भी नहीं चलता कब साम हो जुका है यह जगा दीन में जितना कुपसरत दिखता है साम होते होते यहां का माहूल को जलागी लगता है तो यहां पर खतम हो रहा है हमारा सिम्ला का जबर लेकिन यहां पर हमारा ट्रिप खतम नहीं हो रहा यहां से बस पकड़के हम हमारे नेक्ट डिशनेशन पर जा रहे हैं जगा जगा ट्रिप खते नेक्ट ब्लोग काईज